नमस्कार दोस्तों, Sumit Bhardwaj Classes में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज हम जिक्र करने वाले हैं, आप सभी को पता भी चल गया होगा या न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ा होगा कि जो नई पॉलिसी आई है 2019 की, उसमें क्या-क्या बदलाव किए गए हैं या फिर आगे क्या है टीचर बनने के लिए आपको कौन-कौन से टेस्ट क्लियर करने होंगे या क्या-क्या प्रोसेस फॉलो करना होगा, तो उन सभी का हम इस वीडियो में जिक्र करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला पॉइंट, सबसे पहले तो जो 2019 की नई पॉलिसी आई है अध्यापक बनने के लिए, उसमें टोटल हमारे छः स्टेज होंगे। टोटल अध्यापक बनने के लिए कितने स्टेज कर दिए गए हैं? छः स्टेज कर दिए गए हैं। सबसे पहला स्टेज क्या है कि जो टेट होगा आपका बारहवीं लेवल के पेपर से बनेगा और उसमें क्या है, नेगेटिव मार्किंग होगी और क्या है उसमें हर खंड में क्या है, पास होना अनिवार्य है, इसमें लिख रखा है। दूसरा क्या है, एनटीए। एनटीए का मतलब क्या है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। इसमें क्या होगा, जो पेपर होगा आपका वह क्या केंद्र सरकार करवाएगी और जिस विषय से आपने डिग्री ली है उसी विषय में क्या आपका पेपर होने वाला है। ठीक है, एनटीए के अंतर्गत क्या होगा, केंद्र सरकार आपका पेपर करवाएगी और जिस विषय से भी आपने जिस सब्जेक्ट से भी डिग्री की है तो उसी में क्या है आपको पेपर देना होगा। जैसे कि मैं बता दूं, आपने जैसे कि हिंदी में डिग्री की है तो आपका पेपर क्या है, हिंदी पेपर देंगे आप। जैसे गणित से डिग्री की है तो गणित का ही पेपर होगा, उर्दू से की है तो उर्दू का ही होगा, संस्कृत वगैरह या इंग्लिश से की है तो इंग्लिश का होगा, मैथ से की है तो मैथ से, मतलब किसी से भी डिग्री की है तो उससे ही आपका क्या है पेपर होने वाला है। नेक्स्ट हम देखते हैं नंबर तीन पॉइंट। तीसरे में क्या होगा, आपकी क्या है लिखित परीक्षा होगी और उसमें भी क्या है आप आपको आगे जाने के लिए उसमें भी पास होना क्या है अनिवार्य है। तो थर्ड चरण में क्या होगा, हमारा लिखित परीक्षा होगी। फोर्थ स्टेज में क्या होगा, इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू का वही फंडा रहता है जो सरकार घोटाले के चक्कर होते हैं, पैसे लेने देने के लिए, ये सभी क्या है इंटरव्यू का। एक तो इंटरव्यू का फ़ायदा भी होता है, दूसरा गलत भी होता है। फ़ायदा कम होता है, गलत उपयोग काफ़ी किया जाता है क्योंकि इसमें पैसे वगैरह सभी यूज करते हैं। आई मेरा मानना है कि इंटरव्यू को तो ख़त्म कर देना चाहिए। ठीक है, एक प्रकार से सभी बोल रहे हैं कि अच्छे शिक्षक मिलेंगे, वो तो बात सही है, मतलब कि इतनी स्टेज में जो पेपर करना है इंटरव्यू वगैरह का है, तो इंटरव्यू एक क्या है अच्छी चीज़ नहीं है क्योंकि भाई सभी पैसे चलते हैं इसमें। तो पाँचवीं स्टेज देखते हैं हम अगला। पांचवीं स्टेज में क्या होगा, आपको एक डेमो देना होगा, मतलब कि पढ़ा के भी दिखाना होगा। पाँच सात मिनट का क्या है आपने पढ़ाना होगा और जो आप पढ़ाओगे उसकी क्या है वीडियोग्राफी बनाई जाएगी, वीडियो बनाई जाएगी। ठीक है, तो उस वीडियोग्राफी को भी क्या है एचआरडी मंत्रालय में भेजा जाएगा और वहाँ से तीन वर्ष तक अस्थायी सेवा के प्रदर्शन के आधार पर क्या है स्थायी नियुक्ति पर विचार किया जाएगा। ठीक है, तो ये सभी क्या है आपके सिक्स चरण हैं। इन सभी छह चरणों को अगर आप क्वालिफाई कर जाते हो तो आप आने वाले क्या है अध्यापक बन सकते हैं। ये सरकार के द्वारा 2019 की पॉलिसी बनाई गई है। अब इसमें और क्या-क्या बदलाव किए गए हैं और क्या-क्या चेंजेस किए गए हैं, उन सभी का भी हम क्या है जिक्र करते हैं आगे। देखिए, सबसे पहले जो सबसे पहला पॉइंट आता है हमारा, वो आता है कि जो दोपहर के भोजन होता है उसमें क्या है, दो दोपहर के भोजन के अतिरिक्त भोजन को अब क्या है, ब्रेकफास्ट भी मिलेगा। ठीक है, पहले दोपहर का भोजन तो मिलता ही था, अब साथ में क्या है, ब्रेकफास्ट भी मिलेगा। और शिक्षा के अधिकार का जो विस्तार है वह पहली से लेकर बारहवीं तक किया जाएगा। तीसरा पॉइंट रहेगा, देश भर के लगभग 10 लाख क्या है बताए जा रहे हैं शिक्षक पद खाली हैं, उनको भी क्या है जल्दी से जल्दी भरा जाएगा। चौथा क्या है, सेमेस्टर सिस्टम क्या है लागू कर दिया जाएगा। पांचवा क्या है, बारहवीं के बाद क्या है, अगर बीएड करता है तो कोई चार साल की होगी, बीए के बाद दो साल, एमए के बाद एक वर्ष का होगा। ठीक है, तो ये क्या है आपकी रहेगी। अगर बारहवीं के बाद डायरेक्ट कोई करना चाहता है तो बीएड चार साल लगेंगे, अगर आप बीए के बाद करते हो तो दो साल लगेंगे, अगर आप एमए के बाद करते हो तो एक साल लगेगा। फिर है बोर्ड परीक्षा का भय क्या है कम किया जाएगा। चलो भाई। सातवां क्या है, ऑनलाइन मूल्यांकन होगा। आठवां पॉइंट क्या है, टीचर नियुक्ति में साक्षात्कार अवश्य लिया जाएगा। नौवां पॉइंट है प्रमोशन में भी। दसवां पॉइंट है गाँव में जो तैनात शिक्षक हैं उनके लिए विशेष भत्ते होंगे। ग्यारहवां पॉइंट है शिक्षकों के तबादले बहुत ज़रूरी होने पर ही होंगे, मतलब कि ज़्यादा ही अर्जेंट है तो तभी उनकी क्या है बदली हो सकती है, अन्यथा क्या है बदली नहीं की जाएगी। बारहवां पॉइंट है शिक्षकों के लिए विद्यालय के नज़दीक क्या है आवास होगा। पूरे देश का समान पाठ्यक्रम होगा, सबका क्या है एक ही पाठ्यक्रम लागू किया जाएगा। अध्यापकों के प्रशिक्षण में जोर दिया जाएगा। व्यावसायिक शिक्षा पर जो है बल दिया जाएगा। शिक्षक छात्र का अनुपात क्या है पच्चीस एक और तीस एक किया जाएगा, पच्चीस रेशो एक और तीस एक किया जाएगा। ठीक है, ये क्वेश्चन आपका आ सकता है, ये याद कर सकते हो, यहाँ से क्वेश्चन भी बन गया आपका। आगे है स्कूली स्तर पर क्या है, आठवीं के बाद विदेशी भाषा के कोर्स लागू किए जाएँगे। निजी स्कूलों पर पहले से ज़्यादा नियंत्रण किया जाएगा। अगला पॉइंट है निजी स्कूल के नाम से सब पब्लिक शब्द का इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। अध्यापक पात्रता परीक्षा के बिना निजी स्कूलों में भी क्या है नियुक्ति नहीं होंगे शिक्षक, मतलब कि जिसके बाद जो प्राइवेट वगैरह स्कूल हैं उनमें भी क्या है अगर आपके पास टेट क्लियर नहीं है तो वह नहीं पढ़ा सकता है, तो जिसके पास टेट क्लियर है वही क्या है प्राइवेट स्कूल में पढ़ा सकता है। ठीक है, शिक्षा मित्र पैरा टीचर गेस्ट टीचर की नियुक्ति नहीं की जाएगी, ना तो अब गेस्ट टीचर लगेंगे ना पैरा टीचर लगेंगे, इन सभी की क्या है नियुक्ति बंद कर दी जाएगी। गैर शैक्षणिक कार्यों से मुक्ति की जाएगी। स्कूल प्रबंध समिति अब निजी स्कूलों में भी क्या है गठित की जाएगी।
और राष्ट्रीय शिक्षा आयोग की क्या स्थापना की जाएगी। तो ये सभी चीज़ें क्या हैं, शिक्ष-, नई शिक्षा नीति जो 2019 की लागू की गई है, या ये बता सकते हैं जो पॉलिसी आपके सामने निकल कर आ रही है उसमें ये ये चेंज करने के, बदलाव करने की क्या है फैसला लिया गया है। अब देखते हैं इस पर कितना फॉलो होता है या नहीं होता है, पर आप सभी को क्या है ये चीज़ें सुनने में आई होगी। तो बाकी कई नई अपडेट मिलती है तो आपके सामने ज़रूर बताई जाएगी। तो थैंक यू स्टूडेंट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।